नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच लगातार सियासी जंग छिड़ी हुई है। दरअसल साल 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, तो वहीं इस साल 2023 में कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होना भी बाकी है। सबसे पहले आपको जानकारी दे दें कि त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय में विधानसभा चुनाव हो चुके हैं और इन विधानसभा चुनाव में bjp जीत हासिल करती हुई नजर आई है। बेशक कांग्रेस पार्टी यहां पर दावा करती हुई नजर आई जीत का, लेकिन कांग्रेस पार्टी यहां पर पिछड़ती हुई देखी गई है। ऐसे में देखा जाए तो अब आने वाले, अ, वक्त में छह राज्यों में विधानसभा चुनाव होना भी बाकी है और इन छह राज्यों के लिए कांग्रेस पार्टी अलग-अलग रणनीतियां बनाने में जुटी हुई है। लेकिन दूसरी ही तरफ mission 2024 को लेकर मास्टर प्लान भी कांग्रेस पार्टी का तैयार है। भारत जोड़ो यात्रा के जरिए अपनी मजबूत दावेदारी पेश की कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और वायनाड से सांसद राहुल गांधी ने, और राहुल गांधी अब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बड़ी चुनौती देते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल पीएम पद की दावेदारी के लिए विपक्ष की तरफ से राहुल गांधी का नाम आगे किया जा रहा है और वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो एनडीए की तरफ से pm modi का नाम एक बार फिर से आगे किया गया है। अब वक्त के साथ साथ पता चलेगा कि आखिरकार यूपी की तरफ से क्या वाकई में राहुल गांधी को आगे रखा जाएगा या फिर नहीं, क्योंकि इस रेस में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से लेकर पश्चिम बंगाल से ममता बनर्जी, तो वहीं दिग्गज नेता शरद पवार के नाम के साथ साथ दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का नाम है, तो वहीं यूपी से सपा प्रमुख अखिलेश यादव भी इस रेस में नजर आ रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर राहुल गांधी क्या वाकई में पीएम नरेंद्र मोदी को एक बड़ी चुनौती दे रही हैं? दरअसल आपको बता दें, कांग्रेस पार्टी का यही कहना है कि राहुल गांधी के आगे, अ, bjp यहाँ पर मुकाबला करती हुई नजर नहीं आ सकती है। ये बात हम नहीं बल्कि यहाँ पर ये बात कही गई है कांग्रेस के वरिष्ठ नेता pawan khera की तरफ से। pawan khera जो हमेशा ही मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए नजर आते हैं और बीते कुछ दिनों पहले ही pawan khera को एयरपोर्ट से जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया था, जब कांग्रेस का राष्ट्रीय महाधिवेशन हुआ था, तब से, अ, सियासत और भी ज्यादा गर्माती हुई नजर आ रही है। आइए आपको दिखाते हैं कि pawan khera आखिरकार क्या कुछ कहते हुए नजर आए हैं। जरा देखिए ये वीडियो।
कांग्रेस पार्टी, खड़गे साहब जब बोलते हैं उनकी वाणी में चूल्हे की महक होती है, मिट्टी की खुशबू होती है, और जब राहुल गांधी दहाड़ते हैं तो दिल्ली से नागपुर तक नेहरू गांधी नेहरू गांधी बोलते रहते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी और उनके पूरी नेता। उन्हें समझ ही नहीं आता हुआ क्या, अब जवाब क्या देंगे। सोनिया जी से हम सीखे हैं, कितनी भी कठिन परिस्थिति हो, सौम्यता से कोई समझौता नहीं होता है, कोई मूल्यों से कोई समझौता नहीं होता है। ये हम सोनिया जी से सीखें।
राहुल जी, आप में महात्मा गांधी की सरलता और नेहरू की गहराई है, आपसे ये क्या मुकाबला कर पाएंगे?
जैसा कि आपने देखा जाना इस वीडियो में कि pawan khera किस तरीके से यहाँ पर राहुल गांधी की दहाड़ पर बात करते हुए नजर आए कि वह जब दहाड़ते हैं तो आखिरकार यहाँ पर इसका असर कितना पड़ सकता है bjp पर। लेकिन आप यहाँ पर pawan khera की बात से कितना सहमत हैं ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। क्या वाकई में देश के अगले प्रधानमंत्री के तौर पर राहुल गांधी नजर आने चाहिए या फिर नहीं, ये आप कमेंट सेक्शन में अपनी बात रख सकते हैं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।